दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins my world. इसके पहले मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है जो कि jamun in pregnancy, आप कभी भी सर्च करिएगा तो आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी। लेकिन बहुत सारे लोगों के मन में एक अलग ही तरह का डाउट आ रहा था कि क्या उनके मन में उन्होंने जैसा सुना है कहीं कहीं से कि अगर ज़्यादा jamun अगर खाते हैं pregnancy में तो बच्चे को काले धब्बे, काले चकत्ते जैसे आने लगते हैं, क्या ये सही है? तो देखिए, ये जो मिथ्स और ये जो सुपरस्टिशियस भी जो लोग बनाते हैं, इस तरह की चीज़ें बनाते हैं, उसके पीछे भी एक लॉजिक होती है। आपको मना किया जाता है कि आप ज़्यादा क्वांटिटी में ना खाइए, नहीं तो दाग आ जाएंगे, धब्बे आ जाएंगे। देखिए, जो बड़े लोग होते हैं उनका मना करने का एक अलग ही तरीका होता है। तो इसका साइंस से कोई रिलेशन नहीं है, चकते वक्ते कुछ नहीं आते हैं। लेकिन हाँ, किसी चीज़ को अगर आप लिमिट से ज़्यादा खाइएगा तो ऑब्वियस सी बात है कि वो आपके लिए हानि हो सकती है। इसलिए ऐसा बड़े लोग कहते हैं कि आप इतना ज़्यादा मत खाइए, बच्चे के ऊपर काले धब्बे आ जाएंगे। बट ऐसा कुछ नहीं है। किसी भी चीज़ को आप मिनिमम क्वांटिटी में अगर खाइएगा, मान लीजिए कि आप गर्भावस्था के दौर से गुजर रही हैं या आप लैक्टेटिंग भी हैं, तो मैं आपको यही सलाह दूंगी कि जो भी सीजनल फ्रूट्स हैं उसको आप ज़रूर खाइए, क्योंकि बहुत सारे मिनरल्स होते हैं उसके अंदर, इतने लॉट्स ऑफ एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं jamun के अंदर, आप आराम से ले सकती हैं। लेकिन बशर्ते कि आप उसकी क्वांटिटी का ध्यान रखिए। ये ना कि आपको बहुत पसंद आ रहा है लाइक मी तो आप आधा आधा किलो खा जाओ, एक एक किलो खा जाओ, ऐसा नहीं करना है। एक थोड़े से अमाउंट में, एक छोटे से बोल में ले लीजिए या आप काउंट करके ले लीजिए 10 से 12, बस उतना क्वांटिटी आ जाएगा तो आप उतना ले सकते हैं। लेकिन इसका काले धब्बे, चकते, इस तरह का कोई रिलेशन नहीं है। और रही कि आपका बेबी का रंग भी काला हो जाएगा, ये भी मानना बहुत गलत है। बेबी का जो कलर है वो डिसाइड होता है, ऑब्वियस सी बात है कि, अ, हस्बैंड जैसे हैं, वाइफ जैसी हैं, ऑब्वियस सी बात है कि उनका बेबी भी वैसे ही होगा। तो ये सब कुछ हेरिडिटी होता है, ये जीन्स, अ, लेके आता है, कलर्स है या बात करने का तरीका, गुण, आईज, नोज, जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स आप देख रहे हैं वो सब माता-पिता से ही आता है बच्चे में। और जो भी कलर वगैरह है, तो इसलिए आप कलर के लिए बिल्कुल भी परेशान मत होइए कि मैं ब्लूबेरीज खा लूँगी, ब्लैकबेरीज खा लूँगी, jamun खा लूँगी तो मुझे प्रॉब्लम हो जाएगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। आप आराम से jamun खाइए। लेकिन हाँ, एक चीज़ आप ध्यान रखिए कि आप बहुत ज़्यादा jamun जैसे खा लेते हैं तो आपको इंडाइजेशन वगैरह भी हो जाती है। तो अगर आप मिनिमम अमाउंट पे खाइएगा ना तो आपके बोवल सिस्टम भी काफ़ी अच्छे रहते हैं, अच्छा रहता है। तो आप आराम से jamun खाइए, एंजॉय करिए और ये वीडियो देखिए। Thank you so much for watching Twins My World.